हेई फ्रेंड्स दिस इस रोन और अब देखर रोन व्लॉग और यह है संटीबंडी टीवेस जिनके वजह से हम इस स्कूटी को रिव्यू कर पा रहे हैं तो बात करते हैं टीवेस एंटॉग 125 बेशिक्स के रेस एडिशन की जैसा कि आप स्क्रीन पर देखी पा रहे होंगी य यह काफी पॉबलर स्कूटी ए और जो आप इसको चलाएंगे तो आपको फील भी होगा कि इस स्कूटी के जो पावर है और जो इसका एकस्लेरेशन वो दूसरी स्कूटी से काफी अलग है बात करते हैं इसका । dimension की जो screen पे left hand side में आपको देखने को मिल रही होगी इसका जो curve weight है वो 118 kg है जो कि काफी सही है और fuel capacity 5.8 liter है जो कि एक अच्छी range provide कर सकती है बाकि इसमें काफी नए changes है पहला changes के graphics में जैसा कि आपको दिख रहा होगा इसमें पूरे नए graphics दिये हैं जो कि race oriented है और overall scooter काफी अच्छी है इसमें आगे आपको LED भी देखने को मिल जाता है headlamp जो की सही है और जो पीछे वो भी LED पहले से दिया हुआ था और पीछे भी काफी अच्छा design है तो overall scooter काफी अच्छी है और हम अगले से बात करेंगे इसमें अलग-अलग specification की तो अभी आप इसका overview देख रहे हैं और इसका wheelbase है 1185 है जो की काफी अच्छी आपको strength provide करता है high speed पे बात करते हैं front से तो front से scooty काफी अच्छी है इसका जो इसमें three tone color दिया हुआ है जैसा कि आप देखी पा रहे होंगे red है gray है black है जो की काफी सही है और स्कूटी पे काफी अच्छी से इसमें fit किया गया है front से स्कूटी काफी अच्छी लगती है काफी aerodynamic लगती है और यहाँ पर आपको TBS की 3D branding देखने को मिलती है और यहाँ पर glossy black finish देखने को मिल जाता है तो काफी अच्छा है बात करें front में LED की तो front में आपको T-shape LED देखने को मिलती है जो की DRL है और यह आप जैसे ignition on करेंगे यह on हो जाएगा बात करते हैं इसके front में तो front में आपको Telescopy Fox देखने को मिलता है जो की काफी अच्छा है और नॉर्मल इसको हरी स्कूटी में आपको देखने को मिल जाता है front brake आपको disc brake देखने को मिल जाता है जो की CBS के साथ आता है as a standard और फ्रेंट जो टायर है वो आपको 12 इंच का देखने को मिलता है यहाँ पर आपको end-talk race edition देखने को मिलेगा यह RTFI की branding है that is race tune fuel injection और यहाँ पर 125 की branding है और नीचे checker flag भी दिया हुआ है so overall scooty काफी अच्छी है और आपको काफी पसंद आएगी में लिए youth को ज्यादा attract करती है और बात करते हैं इसके front brake की तो front में आपको disc brake देखने को मिलता है जो की scooty में काफी सही है यह breaking power को enhance करता है साथ में ही यह look को भी काफी अधर enhance कर देता है इसमें petrol rotor disc दिया हुआ है जो की heat dissipation में काफी help करता है इसमें 100 by 80 section का 12 inch का wheel दिया हुआ है जो की काफी बड़ा लगता है और यह alloy wheel है काफी अच्छा लगता है इसका alloy wheel और बड़े wheel से scooty की stability भी अच्छी रहती है यहाँ पर आपको side में dash नीचे TVS racing देखने को मिल जाता है और यहाँ पर carbon fiber finish दिया हुआ है जो की काफी अच्छा लगता है और यह race oriented है side में अगर हम और बात करते हैं तो यहाँ पर आपको end talk की branding देखने को मिलती है 125 की और यह race edition end talk और 125 यह आपको 3D पे देखने को मिलता है जो की काफी premium लगता है देखने में और आपको काफी अच्छा लगेगा यहाँ पर आपको 3V यानि 3 valve की branding देखने को मिलती है और यह pair रखने के लिए पिलीन के लिए मेलने लेडिस के लिए और यह जो दोनों तरफ पैर करके रखते हैं उनके लिए स्कूटी में काफी सही चीज़े दी है साइड में आपको की मिल जाती है की slot यहाँ पर आपको यही से आप इसका fuel lid और seat दोनों खोल सकते हैं बात करते हैं बैक की तो बैक में आपको light कुछ इस तरह को देखने को मिलते हैं यहाँ पर आपको fake went scoop देखने को मिल जाते हैं जो की air carb drive है और यहाँ पर आपको TVS की 3D branding again मिल जाती है नीचे आपको काफी लंबा साइस में cover मिलता है जिससे की splash बगरा उपर नहीं आ पाएगा सो काफी सही है और स्कूटी में काफी अच्छी चीजे दी भी है दूसरी साइट में अगर हम देखें तो यहाँ पर भी आपको end talk देखने को मिलता है 125 यह भी 3D में है और नीचे आपको race edition देखने को मिलता है और यहाँ पर checker flag भी देखने को मिलता है और यहाँ पर red glossy finish भी देखने को मिल जाता है और नीचे matte finish जो काफी अच्छा है इसमें three tone color का use किया गया है जो कि इसकी खुप सूर्ती को काफी बढ़ा देता है TBS racing यहाँ पर आपको फिर देखने को मिल जाता है यानि कि स्कूटी में racing और इंटेट सारी चीजे दी गई है जो आपको काफी देखने को मिलता है जो कि मेरे साब से काफी अच्छा है और बात करते है रियर सस्पेंशन की तो इसमें coil spring with hydraulic temper spring loaded suspension दिये हुए है और यह single sided है तो नौर्मली स्कूटी में आपको देखने को मिलता है single sided और यह काफी अच्छा है यहाँ पर आपको drum brake देखने को मिलता है 130 mm का जो कि काफी सही है और अच्छी breaking power आपको produce करके देता है तो इस स्कूटी में अगर आप देखेंगे तो इसके tire को पर एक plastic का cover भी दिया हुआ है जो कि splash वगर को रोकता है आपको स्कूटी के internal parts में जाने में जिससे आपको स्कूटी काफी ज्यादा गंदी ना हो पाए और electric parts भी safe रहे हैं तो यह काफी अच्छा feature और काफी add-on इसमें दिया हुआ है और इसमें पीछे भी आपको alloy wheel देखने को मिलते हैं जो कि स्कूटी क स्कूटी को काफी जगा बढ़ा देते हैं और यहां पर इसकी विद भी काफी अच्छी है नि इसकी चुडाई भी काफी अच्छी है जो स्कूटी को अच्छे से suit कर पा रही है और अगर हम बात करें पीछे जो दिये गए की slot की तो इसमें आपको दो option मिलते हैं एक helmet बना ह हुआ है इसे आप seat open कर सकते हैं जैसे हैं क्लिक करेंगे यहां से seat open हो जाएगी और यहां पर seat open होते ही इसमें आपको काफी बड़ा space देखने को मिल जाता है जो की काफी बड़ा boot space है और यहां पर आप एक helmet आराम से रख सकते हैं और इसमें यहां पर एक light भी दी हुई है जैसा कि आप देख पा रहे है और ही detachable light है यानि कि आप इस light को इसकी जगे से हटा के दूसरी जगे देखने के लिए लगा ले सकते हैं और यहां पर आपको एक charging port भी देखने को मिल जाता है यानि कि अगर आपको स्कूटी चार्ज करना है तो आप easily charge कर सकते हैं लेकिन है do not phone charge the phone when engine is off तो engine जब on रहे तब आप स्कूटी में phone charge कर सकते हैं अगर आप चार्ज करें तो इसकी battery low हो सकती है और यह starting problem create कर सकती है यहां पर आपको red color के cover देखने को मिलता है जो की BS6 के recording है और इसमें fill injection की tuning के लिए यह दिया जाता है जैसा कि आप देख पाएंगे यह यह connector दिया हुआ है जिससे की स्कूटी को एक computer से connect करके इसके अंदर के ergonomics को पढ़ा जा सके सो इसकोटी काफी advance है जैसे के अभी आप देखी पा रहे होंगे और अगर इसको हम दूसरी तरफ twist करते हैं जहां पर यह fuel का symbol है तो यहां पर आपको fuel lid open होते भी दिखेगी और इ इसमें आपको 2 से 2.5 liter reserve रखना है यानि कि वो आपको finish नहीं करना है जिससे fuel injection अपने optimum state में काम करता रहे है अगर आप इससे कम ले जाएंगे तो इसमें problem हो सकती है बात करते हैं इसके engine की तो इसमें 124.8 cc का single cylinder four stroke air cool fuel injection 3 valve engine देखने को मिल जाता है जिसकी maximum power 9.4 ps की है 7000 rpm औ इसमें आपको kick भी देखने को मिल जाती है जो कि as standard काफी अच्छा है और emergency scenario में यह help करेगा so engine का performance मुझे काफी सही लगा और अभी आप इसका engine sound को सुनेंगे जो कि मुझे काफी अच्छा लाग क्योंकि TVS अपने हर स्कूटी और वाइक में काफी अच्छा sound देता है so अभ sorry air and air cooled और fan cooled engine है जो कि काफी अच्छा है यहाँ पर आपको CBT RE का branding देखनों को मिलता है और जो इसका exhaust है मुझे काफी fancy लगा और काफी basic है जो कि काफी अच्छा है और यह काफी अच्छा sound produce करता है में लिए sound काफी लोग को पसंद आएगा भी so अब हम इसके exhaust note को सुनेंग so engine की आवाज भी काफी अच्छी थी और काफी अधर 30 है बात करते हैं इसके dashboard की तो फ्रेंड में आपको जो switch gears देखने को मिलते हैं वह high quality के देखने को मिलेंगे यानि कि आपको लगेगा कि इसकी quality काफी अच्छी है और इसमें horn indicator जो button दिया उसमें बीच में एक button और दिया जिससे आपको इंडिकेटर बंद कर सकते हैं पर आपको parking brake भी देखने को मिल जाता है यानि कि आप स्कूटी अगर किसी inclined plane में single sided खड़ा करना चाहते हैं तो पर आपको bar end weight भी देखने को मिल जाता है बात करते हैं इसके meter की तो उसके नीचे आपको 125 resolution देखने को मिलता है जो कि काफी जादा cool लगता है और इसको meter है पूरी तरह से digital है वो पहले से digital हाता था उपर आपको horse का logo देखने को मिलता है जो कि TBS का envelope है जो iscootie मुझे काफी अच्छी लगी अगर हम इसको on करते हैं तो इसमें ज्यादा कुछ animation नहीं होता है सिदे आपको meter की screen है वो देखने को मिल जाती है इसमें आपको काफी ज्यादा feature देखने को मिलते है और अगर हम बात करें इसके indication की तो इसमें आपको fill indication भी देखने को मिलता है अगर आप meter में देखेंगे तो पूरी की पूरी digital screen है और यह काफी अच्छा है यहाँ पर आपको time देखने को मिलता है और यह आपको engine का temperature दिखाता है यह आप Bluetooth से pairing करके इसमें काफी information share कर सकते हैं और real time में आप अपने meter में देख सकते हैं जो dashboard है काफी अच्छा ह है जो कि Apache में आपको मिल सकता है तो इसमें काफी अच्छी चीजे हैं बात करते हैं इसमें फूट बोर्ड की तो काफी बड़ा फूट बोर्ड है अगर आप single side मदब single ride करें तो यहाँ पर आपको utility hook देखने को मिलता है handle के पास और seat के नीचे बोनों तरफ तो आप यहाँ यहाँ पर आराम से 8-10 kg का weight आराम से hold कर सकते हैं और यहाँ पर आपको space भी काफी देखने को मिल जाता है अगर आप यहाँ पर पर पैर रखके देखेंगे तो यहाँ पर आपको काफी space देखने को मिलता है और जो नी है यानि कि जो आपका गुटना है वो इससे टकराएग नी क्योंकि इसका design ऐसा बनाएगा कि घुटने के लिए यहाँ पर काफी space है अगर आप आगे भी काफी weight लेके चलते हैं या पीछे से weight आप काफी आगे सकके weight तो भी आपका गुटना इससे टकराएगा है और आप इसली इसको right कर सकते हैं तो मेरे साब से काफी अच्छा अच्छी है मैं लिए उन लोग के लिए जो high performance स्कूर्टी ढूंड रहे हैं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को like subscribe share जरूर करें और thank you for watching it और इस तरह की वीडियो को देखने के लिए आप इस पर बने रहे हैं इस पर आपको daily कोई ना कोई वीडियो आपको जगर देखने को मिलेगी thank you for